मदह बूलियेगा तो सबसे पहले आपको फोनपay अप्लिकेशन को अपन करने ना है जैसे आप फोन पर अप्लिकेशन को ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरीकर का इंटरफेस आ जाता है तो यहाँ आप आप देख सकते हो यहाँ पर देखिए एक option आपको मिलता है यहाँ पर देख रहे हो उसके नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा recharge and bill pay आप देख सकते हो recharge and bill pay एक option पर नीचे एक option यहाँ पर कोने में आपको मिलेगा see all see all का एक option मिलेगा यहाँ पर आपको simply उस पर क्लिक करना है जैसे क्लिक कर गोई तो आपके सामने इस तरीके से बहुत सारे option खुलके आ जाएंगे mobile recharge fast tag recharge dts cable बहुत सारे यहाँ पर आप recharge कर पाऊगे तो simply आपको play store store में redeem code लेना है या free fire के लिए redeem code लेना है या किसी भी चीज़ के लिए redeem code लेना है तो आपको simply आपको नीचे थोड़ा सा ना इस तरीके से जीसिए आप यहाँ पर नीचे आओगे तो यहाँ पर एक option मिलेगा purchase का देख सकते हो purchase option यहाँ पर play store एक आपको आइकन दिख रहा ह होगा आपको तो simply आपको Google Play के आइकन पर यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने यह वाला page आ जाता है अब आप से पूछा जा रहा है कि आप कितने रुपे का लेना चाहते हो मतलब कि आप कितने रुपे का redeem code बनाना चाहते हो वह आपके उपर 10 रुपे का भी बना सकते 200 रुपे 2 रुपे 5 रुपे भी आप अपने इसाप से redeem code ले सकते हो जितनी की आपको जरूरत हो तो मैं सिर्फ दिखाने के लिए आपको example मुझे redeem code नहीं चाहिए तो मैं सिर्फ यहाँ 10 रुपे का redeem code लूगा क्योंकि मुझे redeem code की कोई भी जरूरत नहीं है उसके बाद यह देखिये payment यहाँ हो रहा है होड़ा सिंदिजार करेंगे यहां तो प्रोसेस हो चुका सक्सेसफुल पेमेंट हो चुका लिमान लेटर कर दिने और यहाँ देखिए रिचार्ज कोडर आचुगा मैसेज में दिमेरी बात आजाएगा और आपको यहाँ पर दिखा दिया यह हैँं आपका रीडियम कोड है sleeping कर सकते हो इससे लिए प्ल्डे यहीए आपका रीडियम कोड इसमें कोपी कर लिजेगा 10 रुपय का तो मैं आपको मेसेज में भी मिल बढ सीज़ में भी आपको